आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमें क्वेश्चन दिया हुआ है, यदि A vector cross B vector equal to C vector cross B vector equal not equal to zero, तो दिखाइए कि A vector minus C vector equal to K B vector, जहाँ के एक अदिश है। तो बेसिकली हमें प्रश्न में क्या दिया हुआ है, A vector cross B vector equal to C vector cross B vector, और इन दोनों में से ही कोई भी जीरो के बराबर नहीं है। तो देखो मैं क्या करता हूँ, A vector cross B vector minus C vector cross B vector, इसको मैंने एक साइड ले लिया। अब यहाँ से मैं क्या कर लेता हूँ, बी वेक्टर कॉमन ले लेता हूँ। तो यहाँ से मेरे को क्या मिलेगा, A minus C cross B vector equal to zero. अब जैसे कि प्रश्न में कहा गया है कि ये दोनों जीरो के बराबर नहीं है, तो यानी मैं कह सकता हूँ कि मेरा जो बी वेक्टर है वो जीरो के बराबर नहीं है, और जो ए माइनस सी है वो मेरा जीरो के बराबर नहीं है, ये जीरो के बराबर नहीं है। तो अब यहाँ से हम कहेंगे कि अगर ये दोनों वेक्टर जीरो हैं, तो चूंकि हम जानते हैं कि x vector cross Y vector हमारा होता है, वो हमारा होता है वेक्टर एक्स का मापांक, वेक्टर वाई का मापांक और साइन थीटा, और इसमें एकांक सदिश एन कैप। तो यहाँ से हम देखें, देखो अब ये तो जीरो जीरो है नहीं, तो इसका मतलब क्या है, इनके बीच में एंगल जीरो होगा, एंगल जीरो होगा, साइन थीटा अगर जीरो हो गया तो इसका मतलब थीटा भी जीरो हो जाएगा, थीटा जीरो हो जाएगा तो मतलब ये पैरेलल हो जाएंगे, पैरेलल हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ से ये पैरेलल हो जाएंगे। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि जो ए माइनस सी है उसको हम बी में निरूपित कर सकते हैं, और हमने ले लिया के, तो के बी वेक्टर। तो यहाँ से हम इसको ऐसे बोल सकते हैं। अब तुम देख सकते हो जैसे कि अगर मैंने ए माइनस सी की जगह के बी रख दिया तो बी क्रॉस बी एंगल तो जीरो बन गया, तो ये पैरेलल हो जाएंगे। तो इस टाइप से हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, और यहाँ पर हमारा जो के होगा वो एक अदिश होगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।